अगर आपका गुलाब का plant यदि कुछ इस तरह से दिख रहा है तो समझिए दोस्तों, यह आपका plant जो है dormancy में है। और साल में गुलाब plant के लिए dormancy का जो समय होता है, आपको 15 अगस्त से लेकर के 15 सितंबर या 20 सितंबर तक रहता है। तो उसको हमको dormancy से बाहर निकालने पड़ता है। तो किस तरीके से हम इसको ठीक करेंगे दोस्तों, हमारे वीडियो पर बने रहिए, हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे। दोस्तों, इसको गमला से आसानी से निकालने के लिए हमारे plant को दो या तीन दिन तक पानी देना बंद कर देना पड़ता है। आपके एरिया में यदि बरसात का मौसम ख़त्म हो चुका है, पूरा मौसम अभी कोई बारिश नहीं हो रहा है, तो आप इसको आप कर सकते हैं, या आपके पास शेड है तो शेड के अंदर में भी रख करके आप अपने plant को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे एरिया में भी बरसात का मौसम लगभग ख़त्म हो चुका है, तो इस वजह से हम इसको ठीक कर रहे हैं। और इसके लिए हमको लेना है बांस का स्टिक या कोई भी चीज़, नुकीला चीज़ है आपके पास, तो जिससे कि इसका जड़ जो है नुकसान न हो, जड़ को बचाना है। और हमारा plant का जो उम्र हुआ अभी लगभग दो साल होने जा रहा है। और इसके मिट्टी को हम ठीक करेंगे। मिट्टी जो है अभी मिट्टी के अंदर में बरसात का पानी लग कर के इसमें का जो भी न्यूट्रिएंट्स होता है या कोई भी खाद आप दे रहे हैं सालों भर का, तो बरसात का पानी लग करके वो पूरा ही ख़त्म हो हो गया हो रहता है। तो इसको हमको क्या करना है, इसमें हमको मिट्टी को फिर से ऐसा कुछ फर्टिलाइज़र, ऐसा कुछ कंपोस्ट देना है कि मिट्टी हमारा फिर से रिचार्ज हो जाए और मिट्टी हमारा फिर से बहुत ही अच्छा हिसाब से काम करे, जिससे कि हमारा plant जो है सालों भर फिर से फूल दे। तो दोस्तों, इसमें जो ठंडा के मौसम में हमारा plant जो है बहुत ही अच्छा फूल आगे साल दिया था, बहुत ही बेस्ट फूल हुआ था। और हमको उम्मीद है आपका भी plant यदि ऐसा कुछ dormancy में है या ऐसा कुछ मैंने बरसात के मौसम में कोई भी गुलाब का plant जो है देखिएगा कुछ बीमार बीमार सा दिखने लगेगा, तो समझिए कि मतलब वो plant जो है आपका dormancy पीरियड में है, अभी चल रहा है। तो उसको थोड़ा बाहर निकालने के लिए हमको इसके अंदर कुछ फर्टिलाइज़र, खाद या मिट्टी को सुखाने पड़ता है। मिट्टी दोस्तों हमारा देख सकते हैं गमला का जो मिट्टी है ये सूख चुका है, इसमें हम तीन दिन तक पानी बिल्कुल ही नहीं दिए, तो इसका मिट्टी जो है ऊपर से पूरा ही सूख चुका है। और दूसरा क्या फ़ायदा होता है हमको, जड़ जो है आसानी से क्लियर हो जाता है। इसको देख सकते हैं आप, यदि गीला रहेगा तो इसको यदि हम झाड़ेंगे तो हमारा जड़ टूट सकता है। तो हम इस वजह से इसको लगभग तीन दिन इसको हम सुखा देते हैं और सुखाने के बाद इसको हम निकालते हैं। आपका कोई भी plant है तो वो इस तरीके से आसानी से निकल जाएगा। और दूसरा बात, इसमें क्या करना होगा, इसको हमको जो माटी हमारा देख रहे हैं, इसमें जो मिट्टी हम निकाल रहे हैं उस मिट्टी को जो आधा भाग होगा, आधा भाग हम इसको हटा देंगे। और आधा भाग हटाने के बाद क्या करेंगे, इसके अंदर हम मिलाएँगे कंपोस्ट। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, हम जो जड़ इसका निकाल रहे हैं, जड़ मैंने टूट नहीं रहा, जड़ को तोड़ना नहीं है, क्योंकि ये जो plant है अभी कोई बहुत पुराना नहीं हुआ है। कोई plant यदि आपका बहुत पुराना हो गया, पंद्रह बीस साल का हो गया, तो उसको क्या करना पड़ता है, कोई धारदार चीज़ से जो ज़्यादा एक्स्ट्रा जो जड़ है उसको काट करके हटाने पड़ता है, जिससे कि मैंने फिर उसमें नया जड़ आए और नया ग्रोथ हो। तो दोस्तों हमारा plant उतना कुछ पुराना हुआ नहीं है, अभी दो साल का ही हुआ है, तो हमको उतना ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ हम आपको जो मिट्टी बोले इसमें से मिट्टी को हम आधा हटा दिए, जो झाड़े हैं निकाल दिए मिट्टी को, और इसमें हम यहाँ पर देंगे वर्मी कंपोस्ट। दोस्तों वर्मी कंपोस्ट जो है बहुत ही अच्छा काम करता है। आपके पास यदि पुराना गोबर का खाद यदि दो साल का सड़ा हुआ हो, एक दो साल का, तो इसमें क्या गंध नहीं रहना चाहिए यदि, तो उसको आप दे सकते हैं, क्योंकि यदि गंध है और वो उसमें ऐसा कुछ मैंने है खराबी आने लगेगा जड़ के अंदर में आपको, और यदि वही यदि आप वर्मी कंपोस्ट दे रहे हैं तो ये ऐसा कुछ नहीं प्रॉब्लम करता है। और इसमें और क्या चीज़ देना है जो देख रहे हैं, हम इसको दे रहे हैं जो मवेशी के सींग द्वारा बनता है, इसको हॉर्न डस्ट बोलते हैं। और ये वाला सफ़ेद वाला जो सादा वाला दिखाई दे रहा है, ये वाला आपका बोन मिल है और एस एस पी है, सिंगल सुपर फॉस्फेट है। दोस्तों सिंगल सुपर फॉस्फेट थोड़ा जल्दी काम करता है तो इस वजह से हम दे रहे हैं। और वो जो बोन मिल है वो थोड़ा देरी से काम करता है, मतलब आपको इसको पंद्रह बीस दिन के बाद काम अपना चालू करेगा तो तीन महीना तक उसमें वो रहेगा, तीन महीना तक हमको देने की ज़रूरत इसको नहीं पड़ेगा। बाकी हम सब खाद दे सकते हैं। और ये सरसों का खली है, ये लगभग मान के चलिए एक महीना तक काम करता है। और नीम का खली दोस्तों, नीम का खली हम दे रहे हैं, तो नीम का खली पंद्रह ग्राम और आपका हॉर्न डस्ट है वो भी पंद्रह ग्राम और बोन मिल दस ग्राम और यहाँ पर जो एस एस पी है सिंगल सुपर फास्फेट उसको करीब दस ग्राम। तो दोस्तों ये वाला इसका फर्टिलाइज़र है। इतना फर्टिलाइज़र दे करके हमको इस मिट्टी को अच्छा से मिलाने होगा, मिट्टी के अंदर में अच्छा से मिलाने होगा। और ये हमारा मिट्टी जो है गुलाब plant के लिए हमारा पूरा मिट्टी को रिचार्ज कर देगा और ये हमारा एक साल के लिए मिट्टी जो है बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। अब इसके अलावा यदि मान लीजिए हम इसको दे देते हैं और देने के बाद में हम जो चाहेंगे ऊपर से इसके मिट्टी के ऊपर से जो हम खाद देंगे तो कम बेस भी इसके ऊपर यदि खाद दे रहे हैं तो ये हमारा मिट्टी जो है और कंपोस्ट जो है हमारे plant को ग्रोथ करने में बहुत ही सहायक होगा। तो दोस्तों स्टार्टिंग में हमारे plant को जो हम बोले कि dormancy में चला जाता है, तो plant को dormancy से बाहर करने के लिए उसको कुछ एक्स्ट्रा खाना देना पड़ता है इस तरीके से। और यदि आप चाहते हैं कि इस तरीके से गमला को हम नहीं बाहर करेंगे तो आप बाहर नहीं करके आपको ऊपर से भी खाद दे सकते हैं, लेकिन मिट्टी को थोड़ा गुड़ाई करने पड़ता है। तो वो चीज़ हम आपको बोलेंगे, हमको दिखाएंगे आपको नेक्स्ट दूसरे plant में हम करके आपको दिखा दे रहे हैं। तो दोस्तों इसको ड्रेनिंग सिस्टम सही करने के लिए नीचे में जो गमला का टुकड़ा होता है उसको हम दे दिए।
चार पाँच टुकड़ा है उसको दे करके उसके ऊपर से जिस तरीके से हम दिए उसको आपको दे देना है। और इसके अलावा जो ईंट का जो टुकड़ा होता है राबिश थोड़ा सा, उसको दे देने पड़ता है। और इसके बाद थोड़ा सा एक मुट्ठी इसमें बालू हम दे देंगे। तो दोस्तों इसका फ़ायदा क्या होता है, बालू और कंकड़ जो दिए गमला का टुकड़ा, आप जो भी पानी देंगे अपने plant में तो इसमें जो एक्स्ट्रा जो पानी हुआ है तो उसको वो आस्ते आस्ते करके वो नीचे से निकाल देगा। तो क्या होगा, आपका plant जो है ख़राब नहीं होगा। और बरसात के दिन में भी आपको बहुत ही अच्छा बेनिफिट देता है। आपका plant यदि शेड में नहीं है और बरसात के दिन में यदि मान लीजिए बाहर में ही रह रहा है पूरा, तो यहाँ पर ये सिस्टम हुआ रहेगा तो आपको पानी जो है बहुत ही आसानी से निकलेगा। और यदि मान लीजिए उससे भी नहीं निकल रहा है तो गमला को थोड़ा सा तिरछा कर दीजिए, यदि रात दिन पानी पड़ रहा है तो, तो आपका plant जो है मरेगा नहीं बरसात के मौसम में। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हम plant को लगा दिए और जड़ जो है थोड़ा थोड़ा हमारा दिखाई दे रहा है। यहाँ पर जो हम कंपोस्ट मिलाया हुआ जो मिट्टी दे रहे हैं तो वो जड़ के ऊपर जाएगा और ये हमारा plant जो है बहुत ही अच्छा से ग्रो करेगा। इसका लाभ यही होगा। और इसको बांस का स्टिक जो है उससे दे करके आस्ते आस्ते करके उसको बैठा दें, अंदर में मिट्टी को हम बैठाएंगे, मिट्टी को अच्छा से उसमें बैठा देने के बाद क्या होगा, इसका जो एयर है अंदर से में एयर नहीं रहेगा। और इसके अलावा हमको क्या करना है, इसके जड़ के ऊपर माने मिट्टी जो है, मिट्टी के ऊपर थोड़ा हमको फंगिसाइड देने पड़ता है घोल करके। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक लीटर पानी लेंगे, एक लीटर पानी ले करके उसमें हम फंगिसाइड लेंगे एक से डेढ़ ग्राम एक लीटर पानी में, और हम आपको दिखाएंगे उसको। और इसके अलावा और एक चीज़ लेना है सीवीड। सीवीड यदि आपके पास दाना वाला हो तो आप उसको भी दे सकते हैं, छोटा चाय वाला चम्मच से एक चम्मच, या इस तरीके का लिक्विड वाला है यदि आपके पास बायोविटा सीवीड। सीवीड बहुत कंपनी है, आपको ताकत भी है, या बहुत सारा कंपनी है मार्केट में, तो आप कोई भी आपके पास सीवीड लिक्विड हो या आपके पास ये दाना वाला ग्रेनुअल हो तो उसको भी आप दे सकते हैं। तो इसमें एक ग्राम के लगभग सीवीड लेना है और एक से डेढ़ ग्राम आपको ये फंगिसाइड लेना है। हम जो फंगिसाइड लिए ये साफ कंपनी का है, ये भी बहुत अच्छा काम करता है। तो आपको ये जो चीज़ हम कर रहे हैं तो इसको देने के बाद आपको ठीक पाँच दिन के बाद, यदि मान लीजिए आज पंद्रह तारीख है तो फिर आपको बीस तारीख को सिर्फ यही वाला आपका जो सीवीड और फंगिसाइड एक बार इसको और देने पड़ेगा, क्योंकि जो बचा खुचा जो फंगस होगा या ऐसे कुछ प्रॉब्लम है हमारे मिट्टी के अंदर में, और इसका सीवीड का जो ग्रोथ होता है जड़ को लाने में बहुत बड़ा सहायक होता है। इसका ग्रोथ हम देख देख चुके हैं, आगे साल जो हम दिए थे तो हमारे plant में बहुत ही अच्छा फ़ायदा किया था। दोस्तों हम इसमें अपने plant में जो कुछ भी हम प्रैक्टिकल जो करते हैं आपको वही चीज़ हम दिखाते हैं। हमको मतलब ऐसा नहीं है कि मतलब हम देख करके और ऐसे दे दिए तो फ़ायदा किया नहीं किया, ऐसा नहीं है। हमारा जो plant में जो चीज़ फ़ायदा करता है वही चीज़ को हम आपको दिखाते हैं कि जिससे कि आपका plant में कोई नुकसान ना हो और आपके plant में फ़ायदा हो। तो दोस्तों, हम जो बोल रहे थे आपको कि यदि आप चाहते हैं गमला को नहीं निकालने के लिए, तो इस plant का हमारा उम्र ज़्यादा दिन नहीं हुआ, अभी एक साल हुआ है और ये हमारा बोटन रोज़ है। तो इसमें हम क्या कर रहे हैं, मिट्टी को सिर्फ गुड़ाई कर रहे हैं और गुड़ाई करने के बाद में इसमें हम जो नीम का खली थोड़ा ले लेंगे, नीम का खली 10 से 15 ग्राम। और इसके बाद जो है यहाँ पर जो बोन मिल का पाउडर है उसको ले लेंगे। दोस्तों, ये सब हमारा किस चीज़ में सहायक करता है और S S P S single super phosphate ये हमारा जड़ को लाने में, जड़ को ग्रोथ करने में बहुत ही अच्छा सहायता करता है। और इसमें जो सरसों का खली है वो भी थोड़ा सा दे देंगे। सरसों का खली आपको बोले भी हम कि एक महीना तक ये काम करेगा। इसके बाद हमको जो कुछ भी खाद देना है एक महीना तक इसमें हम मिला दिए, एक महीना तक हमारा इसमें देखेंगे नया नया ब्रांच आना चालू हो जाएगा, नया इसमें बड़ आना चालू हो जाएगा। और सेम इसमें भी उसी तरीके का आपको जो हम दिखाएँ कि फंगिसाइड देना है, तो वो जो हम घोल करके रखे हैं उसमें से हमारा बचा हुआ है, तो फंगिसाइड और आपका वो जो सीवीड, ये दोनों का घोल है, तो उसको हम थोड़ा इसमें दे देंगे। तो दोस्तों मान के चलिए आधा लीटर या 600 ग्राम उसमें हम दे दिए और इसमें भी हमको 400 ग्राम का लगभग बचा हुआ है, तो इसमें हम दे देंगे, तो हमारा 300-400 ग्राम है, तो इसमें हमारा काम हो जाएगा। तो दोस्तों यही आपको करना है, तो आपका plant जो है ठंडा के मौसम के लिए बहुत ही अच्छा बड़ खुल करके इसमें आएगा, नया नया ब्रांच निकलेगा। देखिएगा लाल लाल इसमें पत्ता निकलने शुरू हो गया। आपको 10 दिन जाएगा, 12 दिन जाएगा तो इसमें ग्रोथ चालू हो जाएगा। और इसको हम इसके बाद जो 15-20 दिन के बाद जो नेक्स्ट जो इसमें क्या चीज़ देना है, हम आपको अगले वीडियो में दोस्तों बताएंगे कि आपको क्या करना है आपके plant में। यदि आपका plant यदि मिट्टी के अंदर में है तो उसको भी इस तरीके के आप यदि कर रहे हैं तो आपका plant जो है वहाँ पर वो सही हो जाएगा। मिट्टी को गुड़ाई कर दें, गुड़ाई करने के बाद में वहाँ से मिट्टी थोड़ा हटा करके उसमें खाद फर्टिलाइज़र जो हम दिए, कंपोस्ट दिए, उसको मिला करके आप दीजिए तो आपका सही हो जाएगा। दोस्तों हमको उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आ चुका होगा।